Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जेएम फाइनेंशियल कंपनी के बारे में। ये जो कंपनी है एक स्मॉल कैप कंपनी है। तो इस कंपनी में अभी हम swingtrade के लिए स्टॉक को अभी ले सकते हैं या तो फिर नहीं ले सकते हैं, या तो फिर अभी अगर इस स्टॉक में आपने पोजीशन बना के रखे हुए हैं तो आपको अगर लॉस में चल रहा है तो आपको इस स्टॉक में क्या करना चाहिए। फ्रेंड्स, इस, इस स्टॉक के बारे में हम पूरा एनालिसिस देखेंगे और इसका टारगेट प्राइस क्या होना चाहिए और इसका अभी बाइंग रेंज क्या होना चाहिए। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम जरूर बात करेंगे। अगर इस स्टॉक को रखना है तो फिर कौन सा लेवल तक आप हम लेके चल सकते हैं या तो फिर लॉस बुक कर लेना है, पूरा डिटेल एनालिसिस करेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पर नया है तो चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ में अगर Stock Market में आप जुड़े हुए हैं, अगर वीडियो देखना चाहते हैं, अगर आपके पोर्टफोलियो में कोई स्टॉक है, आपका मन में अगर डाउट है वो स्टॉक में क्या होगा, उसका फंडामेंटल क्या है, सारी डिटेल्स जानकारी के लिए आप ये वीडियो चेक कर सकते हैं। इस चैनल पे काफ़ी सारा वीडियो का डिटेल एनालिसिस किया हुआ है, तो यहाँ से देख के आपको कौन सा टारगेट प्राइस तक रुकना चाहिए, वीडियो से आप ज़रूर आपको एक, एक ओवरऑल जानकारी मिल जाएगा फ्रेंड इसमें से। ठीक है, चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। हम तो जेएम फाइनेंशियल कंपनी के बारे में बात करेंगे कि इन्वेस्टमेंट कंपनी है, फाइनेंशियल कंपनी है। इस कंपनी में अगर देखेंगे तो ये एडवाइजरी इक्विटी में भी है और यहाँ पे वेल्थ मैनेजमेंट में भी है। यहाँ पे अगर देखेंगे इक्विटी में यहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी उनका होल्डिंग है। ठीक है, ये एडवाइजरी कंपनी भी है, इक्विटी सेक्टर में भी है। अगर कंपनी के बारे में बात करेंगे 7100 करोड़ का मार्केट कैप है और अगर हम देखेंगे स्टॉक का पी 9.7 है, तो प्रमोटर प्लेस भी जीरो है। इस हिसाब से अगर स्टॉक देखेंगे तो स्मॉल कैप स्टॉक है, 7100 करोड़ का मार्केट कैप है। अगर हम यहाँ पे प्रमोटर का होल्डिंग देखेंगे, यहाँ पे 55% का प्रमोटर के पास में होल्डिंग है। स्टॉक का बुक वैल्यू देखिए, यहाँ पे 76 का बुक वैल्यू है, यहाँ पे करंट प्राइस भी वही 76 पे पास पे चल रहा है। अगर हम ऑल टाइम हाई की बात करेंगे, यहाँ पे 192 तो ऑल टाइम हाई है। अगर हम 52 वीक की बात करेंगे हाई की बात, यहाँ पे 118 के पास में है, 52 वीक हाई है। ठीक है फ्रेंड्स, अगर स्टॉक में अगर हम यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट एक बार देखेंगे तो यहाँ पे सितंबर का क्वार्टर में 801 करोड़ का यहाँ पे सेल्स हुआ था। अभी का सितंबर में अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे 962 करोड़ का सेल्स है। सेल्स में तो बढ़िया सा जंप बिल्कुल नजर आ रहा है फ्रेंड्स। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम नेट प्रॉफिट की भी बात करेंगे तो यहाँ पे लास्ट सितंबर में 139 करोड़ का नेट प्रॉफिट था। अभी का सितंबर में अगर हम देखेंगे यहाँ पे 174 करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट है। नेट प्रॉफिट में भी बहुत बढ़िया सा ग्रोथ आया है। अगर हम लास्ट चार क्वार्टर का भी डाटा अगर निकाल एक, एक बार देखेंगे, यहाँ पे लास्ट चार क्वार्टर में नेट प्रॉफिट यहाँ पे 735 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। अगर सेल्स की बात करेंगे, सेल्स यहाँ पे 3658 करोड़ का है। तो इस हिसाब से स्टॉक में तो अभी बढ़िया सा ग्रोथ नजर आ रहा है। तो इस हिसाब से हमें इसको क्या करना चाहिए फ्रेंड्स, अगर यहाँ पे बैलेंस शीट में अगर हम जाके चेक करेंगे तो यहाँ पे रिजर्व भी हर एक क्वार्टर में बढ़ते जा रहा है। अभी देखिए लास्ट मार्च 21 को रिजर्व था 6,900 करोड़ का, अभी अगर देखते हैं यहाँ पे 7,200 करोड़ का रिजर्व है। रिजर्व में तो बहुत बढ़िया सा ग्रोइंग नजर आ रहा है। अगर इसी हिसाब से प्रमोटर का होल्डिंग भी देखेंगे, प्रमोटर का होल्डिंग 54% का प्रमोटर के पास में होल्डिंग है, एफआई के पास में 21.74% का होल्डिंग। अगर डीआई के पास देखेंगे यहाँ पे 10% का होल्डिंग है, पब्लिक के पास में 13% का होल्डिंग है फ्रेंड्स। तो इस हिसाब से ये स्टॉक जो है एक बढ़िया सा करेक्शन पे तो मिल रहा है, लेकिन आप अभी अगर देखेंगे ये स्टॉक में उस दिन अगर देखेंगे यहाँ पे कुछ बढ़िया सा वॉल्यूम भी यहाँ पे ट्रेडेड हुआ है, यहाँ पे काफ़ी एक बड़ा सा वॉल्यूम यहाँ पे उठाया गया है ये स्टॉक में, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा जो वॉल्यूम है ना, तो यहाँ पे ऑपरेटर ही लेके आ सकता है इतना बड़ा वॉल्यूम। ऐसे रिटेलर ऐसे स्टॉक को यहाँ पे इतना बड़ा वॉल्यूम यहाँ पे ट्रेड नहीं कर सकते। इस हिसाब से मुझे ऐसा लग रहा है ये स्टॉक में अगर हम देखेंगे, अगर आपको एंट्री लेना है फ्रेंड्स, ये स्टॉक में आप एंट्री लेके चल सकते हैं। अगर आपका अपर लेवल का कहीं पे बाइंग है तो आपको कौन सा लेवल तक रुकना है फ्रेंड्स, मैं ज़रूर आपको बताने की कोशिश करूंगा फ्रेंड्स। अगर इस स्टॉक में हम देखेंगे बुक वैल्यू भी हमारा फेवर में है, तो इस हिसाब से पॉजिटिविटी फैक्टर भी नज़र आ रहा है, जो कि एफआई का होल्डिंग भी ज़बरदस्त इस स्टॉक में है, ठीक है। अगर हम जहाँ तक का बात करेंगे प्रॉफिट का, प्रॉफिट भी बढ़िया से ग्रोइंग हो रहा है और यहाँ पे सेल्स भी बढ़िया से ग्रोइंग हो रहा है। तो ये सारे जो फैक्टर है हमारा बिल्कुल हमारा फेवर में है। अगर इसी हिसाब से, लेकिन एक चीज़ है कि स्मॉल कैप स्टॉक है, आपका जो भी इन्वेस्टमेंट रहेगा छोटा इन्वेस्टमेंट रहना चाहिए, बड़ा इन्वेस्टमेंट मत कीजिए स्मॉल कैप स्टॉक में फ्रेंड्स, ठीक है। अगर इस लेवल पे अगर आपने एंट्री भी नहीं लिया है, मेरे हिसाब से आप अभी भी एंट्री लेके चल सकते हैं फ्रेंड्स। अभी हमें कोई भी बता नहीं सकता है कि स्टॉक का बॉटम कौन सा है, स्टॉक का टॉप कौन सा है, क्योंकि हमेशा हमें अपना एनालिसिस का बेस पे जाएंगे और उस हिसाब से हम देखेंगे कि कितना परसेंट पोटेंशियल हमें मिल सकता है। अगर अभी हम पोजीशन बना के चलेंगे फ्रेंड्स, अभी जो स्टॉक का प्राइस चल रहा है 75 के पास में चल रहा है, ठीक है। अगर 75 का, अगर आज का दिन का अगर हम डिलीवरी भी एक बार चेक करेंगे स्टॉक में कितना परसेंटेज यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया है फ्रेंड्स, अगर हम देखेंगे आज के लास्ट ट्रेडिंग सेशन का अगर डिलीवरी यहाँ पे देखेंगे जेएम फाइनेंशियल में, यहाँ पे 42% का डिलीवरी उठाया गया है, जो कि 23,97,000 क्वांटिटी यहाँ पे ट्रेडेड हुआ है। तो इस हिसाब से 42 यहाँ पे 10 लाख क्वांटिटी यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया है, 42% का डिलीवरी उठाया गया फ्रेंड्स। तो इस हिसाब से एक बढ़िया सा डिलीवरी भी हम मान सकते हैं। अगर इस स्टॉक में अभी भी हम देखते हैं कितना परसेंटेज का पोटेंशियल बचा हुआ है फ्रेंड्स, अभी अगर आपको इस स्टॉक में पोजीशन बना के चलते हैं, अभी जो जिस लेवल पे ट्रेडिंग हो रहा है 75 के पास में, अगर 75 के पास में आप लेके चलते हैं तो आपको इसका जो टारगेट के लिए आपको रखना है स्टॉक को, आप देख लीजिए इसका टारगेट जो आपको रहेगा तो यहाँ पे 117 तक आप स्टॉक को लेके चल सकते हैं, ठीक है। 170 से ले 117 से लेके 118 तक ये स्टॉक को आप लेके चल सकते हैं, ठीक है। अगर 117 तक ये स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में आप रखते हैं, आपको एक फ्रेंड्स 56% का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। एक बढ़िया सा स्टॉक है आप, क्योंकि सारे फैक्टर कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो स्मॉल कैप स्टॉक है तो गिरावट तो थोड़ा सा हो सकता है। जब मार्केट में गिरावट आता है तो ये स्टॉक में भी गिरावट हो सकता है। तो मेरे हिसाब से आपको अगर अभी के भी टाइम पे अगर बाई करके चलते हैं फिर भी कोई बुरा नहीं है, आपको 56% का गेन फ्रेंड्स मिल सकता है, ठीक है। लेकिन ये स्टॉक स्मॉल कैप है तो उस हिसाब का आपका इन्वेस्टमेंट थोड़ा सा छोटा होना चाहिए, छोटा इन्वेस्टमेंट करके चलिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये स्टॉक में अभी भी आपको 56% का गेन मिल सकता है। फ्रेंड्स अभी आप बताएंगे अगर हम लोग अपर, अपर का लेवल पे बाइंग किए हुए तो आपको क्या करना है। फ्रेंड्स आप रुक सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपको ये टारगेट तक लेके, लेके चलना है तो भी चल सकते हैं, लेकिन ये टारगेट तो नियरेस्ट है। लेकिन मेरे हिसाब से अगर आपको swing trade के लिए अभी अगर एंटर लेना है तो अभी एंटर लेके चल सकते हैं। आपको ये टारगेट पे प्रॉफिट बुकिंग कर लेना है फ्रेंड्स, आपको इजीली। और ये जो टारगेट है आपको 6 मंथ्स में भी टारगेट अचीव हो सकता है, लेकिन ऐसा कोई गारंटी नहीं है फ्रेंड्स 6 मंथ्स में अचीव हो जाएगा। ऐसा भी हो सकता है 3 मंथ्स में भी टारगेट अचीव हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है एक साल हमारा होल्डिंग में रखना पड़ सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हमारा टारगेट भी तो 56% है फ्रेंड्स। ये चीज़ हमें मानना पड़ेगा। जहाँ पे हमें इतना बड़ा सा टारगेट है, 56% का गेन है, अगर वहाँ पे एक साल भी लग जाए कोई बुरा नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। हमारा पैसे 2 साल में भी डबल हो सकता है। ये चीज़ हमें बिल्कुल हमारा ध्यान में रखना पड़ेगा, क्योंकि काफ़ी सारा फ्रेंड्स क्या होता है, स्टॉक तो बाय कर लेते हैं, लेकिन स्टॉक में जहाँ पे 10% 15% का करेक्शन आ जाता है ना, उस टाइम पे मतलब उनको बहुत फियर, फियर जोन में आ जाते हैं, वो डरते हैं बहुत है कि क्या करें सर, स्टॉक को सेल करके निकल जाएं क्या भाई, ये बताओ। हमेशा बार बार वो कमेंट करते हैं। मैं इस चीज़ से ऐसा मुझे पता चलता है कि उनको रिस्क टेकिंग एबिलिटी नहीं है, तो आप फिर क्यों ले रहे हैं, ठीक है। अगर ऐसा आपको लग रहा है कि रिस्क आप नहीं ले सकते हैं फ्रेंड्स, तो फिर आप लार्ज कैप स्टॉक लीजिए ना, मिड कैप स्टॉक लीजिए। मैं तो बहुत बार बताता भी हूँ, ये स्टॉक में आप इन्वेस्टमेंट बेफिक्र करके चलता, चल सकते हैं, एफडी से बहुत बढ़िया सा रिटर्न मिल सकता है, वो सारे स्टॉक को लीजिए, वहाँ पे रिस्क नहीं है, वहाँ पे 20% 30% ईजिली आपको मिल जाएगा एक साल में, ठीक है। लेकिन अगर आपका गेन परसेंटेज ज़्यादा आप चाहते हैं और आप थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हैं, ये स्टॉक को लेके चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। ये स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में लेके चल सकते हैं, क्योंकि फाइनेंशियली जो, जो हम जो रेशियो चेक कर रहे हैं वो तो सब पॉजिटिव फैक्टर है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। फिर से और एक बार बता रहा हूँ फ्रेंड्स, यहाँ पे 117 का जो प्राइस, प्राइस है, तो यहाँ पे आपको प्रॉफिट बुकिंग कर लेना है swing trade में, आपको 56% का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। अगर वीडियो में लास्ट तक बने हुए हैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। अगर आपके पास में फ्रेंड्स Demat अकाउंट नहीं है, यहाँ पे लिंक पे दिया गया लिंक पे आप क्लिक करके Demat अकाउंट जरूर ओपन कर सकते हैं। उसके साथ में काफ़ी सारा बुक का भी लिंक दिया हुआ है, अगर आप बुक रीड करना चाहते हैं वहाँ पे एक बुक्स दिया हुआ है, how to avoid loss and earn constantly, वो बुक को जरूर पढ़ लीजिए फ्रेंड्स, काफ़ी सारा नॉलेज आपको मिल जाएगा, जो कि सिंपल इंग्लिश में है। वो बुक का अपना इंडियन ऑथर है, तो बुक को रीड करके आप अपना लॉस को प्रोटेक्ट कर सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। और कैसे हम कौन सा कौन सा फैक्टर हम चेक करते हैं वो बुक्स में डिटेल डिटेल बताया हुआ है, ठीक है friends. Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।